Hello everyone, West Bengal Joint ने ऑलरेडी आंसर कीज ऑफिशियली अपलोड कर दिया है अपने वेबसाइट पे। आप सभी अपने अपने अकाउंट से लॉगिन करके वो आंसर की देख सकते हैं। मैंने अपने एक स्टूडेंट के अपलोडेड मतलब उसके प्रोफाइल से जाके आंसर कीज देखा है एंड uh, बहुत ही uh, बुरा सिचुएशन है क्योंकि उनके अपलोडेड आंसर्स में इस बार छह क्वेश्चन फिजिक्स के हंड्रेड परसेंट गलत आंसर की के साथ अपलोडेड है एंड दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिन पे उनको ग्रेस मार्क्स देना चाहिए क्योंकि वो कंट्रोवर्शियल है। वो दोनों क्वेश्चन का मैंने जो पहला सोल्यूशन अपलोड किया था उसमें ऑलरेडी मैंने जैसे मार्क किया था वही आंसर्स आए हैं। मतलब जैसा मैंने आपको बताया था कि ऐसा होना चाहिए, मतलब ये सोच के उन्होंने आंसर किया होगा, एग्जैक्टली वैसे ही उन्होंने आंसर दिया है। तो मेरे प्रीवियस अपलोडेड आंसर से वो मैच करता है, बट स्टिल मैं ये कह रहा हूँ कि दो क्वेश्चन के लिए ग्रेस मिलना चाहिए और छह क्वेश्चंस को उनका अपना उनको अपना अपलोडेड आंसर की चेंज करना पड़ेगा। वेस्ट बंगाल बोर्ड के लिए ये कोई नई बात नहीं है क्योंकि वो हर बार ही हर बार ये एरर्स करते हैं। उनके अपलोडेड आंसर की में हर बार दो तीन गलतियां रहती हैं फिजिक्स पेपर में, हर बार रहती हैं, बट इस बार कुछ ज्यादा ही हो गया है। मैं एक बार डिस्कस कर लेता हूँ कौन कौन से आंसर कीज आपको चैलेंज करने हैं। आप डेफिनेटली जाके चैलेंज करिएगा कि क्योंकि चैलेंज करने की लास्ट तारीख जो है वो कल की है। uh, कल लास्ट चैलेंज कर सकते हैं, उसके बाद आप चैलेंज नहीं कर पाएंगे। तो मैं एक बार डिस्कस करना स्टार्ट करता हूँ। मैं पहले वो छह क्वेश्चन डिस्कस करूंगा जिनका जिसका हंड्रेड परसेंट उनको आंसर की रिवर्ट करना पड़ेगा, मतलब करेक्ट करना पड़ेगा। एंड फिर लास्ट में मैं दो ऐसे क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा जिसमें uh, मतलब जिसमें टेक्निकल मिस्टेक्स थे क्वेश्चन में एंड uh, उसको उनको हो सक, मतलब वो उसका ये तो उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि उसको रिवर्ट करेंगे या नहीं करेंगे। मैं अपना अपना पॉइंट रख दूंगा कि हाँ किस वजह से वो कंट्रोवर्शियल है एंड उसके बाद तो देखते हैं बोर्ड फाइनली क्या करता है। So without wasting any further time हम लोग इसका डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके स्क्रीन के पास जो दिख रहा होगा वो क्वेश्चन नंबर टेन है। uh, ये मैं जो डिस्कशन कर रहा हूँ ये Code-C के लिए कर रहा हूँ, ये चीज का ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पे मेंशन भी कर देता हूँ, this is for code C. आप अगर किसी और कोड के थे, मतलब आपका बुक कोड अगर कुछ और था, ए बी डी था, तो आप बस क्वेश्चन नंबर मैच करा लेना और उसके अकॉर्डिंगली आप देख लेना कि आंसर कौन सा है। ठीक है, मैं सारे कोड का आंसर मतलब सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस नहीं पता मुझे। तो पहले क्वेश्चन नंबर टेन देख रहे हैं। इसका official answer key जो है, official key official key is A, जो कि इनकरेक्ट है। इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन सी है। मैं आपको दिखाता हूँ कि कैलकुलेशन कैसे आने वाला है। ये ऑलरेडी दिखाया था, फिर भी एक बार दिखा देता हूँ जो पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं। इस क्वेश्चन में दे रखा है initial velocity five metre per second है एंड एक्सेलरेशन डिस्टेंस का ग्राफ दे रखा है एंड आपको velocity of the particle at thirty five metres पूछा गया है। अगर ये फोर्स पोजीशन ग्राफ होती फोर्स पोजीशन ग्राफ होती तो इससे आपको पता है कि एरिया जब आप कैलकुलेट करेंगे तो area under the curve that will give you the work done, which is basically the change in kinetic energy. But यहाँ पे एक्सेलरेशन पोजीशन ग्राफ दी है, मतलब फोर्स को डिवाइड करेंगे मास से तो एक्सेलरेशन मिल जाएगा। तो इसीलिए इसके अंदर का जब आप एरिया कैलकुलेट करोगे तो आपको work done per unit mass मिलेगी, work done per unit mass मिलेगी। And work done change in kinetic energy होती है, तो इसको आप change in kinetic energy per unit mass भी लिख सकते हो। तो आप कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो एरिया अंडर the curve निकालनी है तो एक ट्रपीजियम दिख रही है आपको, यहाँ पे देख लो एक ट्रपीजियम है एंड एक रेक्टेंगल है। तो ट्रपीजियम और रेक्टेंगल का एरिया को आप ऐड करेंगे एंड फिर equal to change in kinetic energy करेंगे। सो, पहले ट्रपीजियम का एरिया निकाल लेते हैं। तो half of sum of parallel sides which is five plus ten fifteen multiplied by separation which is twenty plus length into breadth which is fifteen into ten, and that should be equal to change in kinetic energy मतलब half m into v square minus u square which is five का square and divided by mass. Mass gets cancelled out, ये mass cut गया यहाँ से, ये टू टेन से कट जाएगा, fifteen fifteen three hundred आ रहा है, तो थ्री हंड्रेड के साथ आप टू मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। तो we square की वैल्यू आ रही है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो v की वैल्यू आपकी आ गई है ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकंड आ गई है। तो ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकंड जो कि ऑप्शन सी में है वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, moving to next question. Next question ये कलर कोडिंग का है। कलर कोडिंग का इसमें उन्होंने आंसर आंसर डी दे रखा है, मतलब ऑफिशियल की जो है, ऑफिशियल की is D जो कि इनकरेक्ट है। इसका करेक्ट ऑप्शन आपका सी होगा। अगर आपको कलर कोडिंग के निमोनिक याद हो तो B B Roy of Great Britain had a very good wife, तो यहाँ पे रॉय से काम चल जाएगा क्योंकि रेड ऑरेंज वो येलो तक ही है। तो निमोनिक्स क्या है, zero one two three four. तो रेड का कोड कितना है, रेड का कोड टू है, येलो का कोड कितना है, फोर है। फिर मल्टीप्लायर बैंड कितना है, मल्टीप्लायर में ऑरेंज है तो टेन टू पावर थ्री हो जाएगा, एंड फोर्थ बैंड नहीं है तो प्लस माइनस टॉलरेंस जो है वो आपका ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। सो, इसका मतलब हो गया twenty four sorry twenty four kilo ohms and plus minus of twenty percent which is option C. तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट is ये क्वेश्चन, ये ये क्वेश्चन का गलत होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं सबके, बहुत ज्यादा गलत होने के चांसेस हैं। बोर्ड का ऑफिशियल की जो है, official key that is C. आपको अगर याद हो तो मैंने जो शॉर्ट सोल्यूशन अपलोड किया था उसमें मैंने ऑलरेडी बताया था कि ये वन बाई फोर अल्फा ही उन्होंने मार्क किया होगा। uh, फिर से मैं एक बार डिस्कस कर लेता हूँ कि वो उन्होंने वो क्यों मार्क किया होगा, बट इसका करेक्ट आंसर बी होना चाहिए। वो मैं ग्रेजुअल डिस्कशन में आपको बताऊंगा कि क्यों होना चाहिए। ठीक है, एक बार आप चेक कर लो।
जैसे इसमें दे रखा है uniform rod is pivoted at one end and is freely rotated in a horizontal plane with an angular velocity omega about a vertical axis passing through P. If the temperature of the system is increased by delta T, angular velocity becomes omega by two. Coefficient of linear expansion of rod is alpha. आपको डेल्टा टी निकालना है, ठीक है। तो आपको ये पता है कि कोई भी एक्सटर्नल टॉर्क इस सिस्टम पे नहीं लगी है, और एक्सटर्नल टॉर्क अगर सिस्टम पे नहीं लगती है तो एंगुलर मोमेंटम अबाउट पी अगर आप कैलकुलेट करोगे तो कांस्टेंट आनी चाहिए, कांस्टेंट आनी चाहिए। अब एंगुलर मोमेंटम को आप क्या लिखते हो, ये एक एंड के अबाउट रोटेट कर रहे हो तो M L square by three and into omega लिखेंगे, तो ये प्रोडक्ट जो है वो बेसिकली कांस्टेंट आनी चाहिए, ठीक है। तो अभी देखो आप, अगर आप देखोगे तो मास तो वैसे चेंज नहीं करेगा टेम्परेचर चेंज करने से, बट हाँ लेंथ टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, तो अगर आप लेंथ टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो लेंथ भी बढ़ेगा और उससे ओमेगा घटेगा। तो इससे इमीडिएटली आपको एक चीज समझ आती है कि एल स्क्वायर और ओमेगा का प्रोडक्ट ये आपकी कांस्टेंट होनी चाहिए। तो इससे इमीडिएटली एक चीज जो करेंगे लोग कि अगर आपको पता है ओमेगा की वैल्यू हाफ हो रही है, since omega reduces to half, तो लेंथ आपका रूट टू टाइम्स होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि L square into omega constant रहना है आपको। तो आप ऐसे लिख सकते हैं, या अगर आपको नहीं समझ आती इतनी चीजें तो आप ऐसे लिखेंगे कि एल टू का square into omega omega two is equal to L one का स्क्वायर इंटू ओमेगा वन। अब जैसे ही आपने ओमेगा टू की वैल्यू को हाफ ऑफ ओमेगा वन लिख दिया, मतलब यहाँ पे इंटू टू कर लिया, तो एल टू की वैल्यू आ रही है, L two is coming out to be root two times of L one लिखेंगे, और फिर एक्सपेंशन, थर्मल एक्सपेंशन का फॉर्मूला यूज करेंगे तो L one into one plus alpha into delta T लिख लेंगे। तो यहाँ से जो वैल्यू आ रही है root two minus one, root two minus one मतलब जीरो पॉइंट फोर हो जाएगी, four one four, so zero point four and that is equal to alpha into delta T आएगी। तो देखोगे तो डेल्टा टी की जो वैल्यू आ रही है coming out to be one by zero point four alpha, and clearly यहाँ पे एक भी ऑप्शन इससे मैच नहीं कर रही है, इसका मतलब ये नहीं किया उन्होंने, ठीक है। तो दूसरा चीज आप क्या कर सकते थे, दूसरा चीज जो कर सकते थे उन्होंने जो किया होगा कि सपोजली जैसे यहाँ पे क्या होता है कि जनरली जनरली टेम्परेचर के चेंजेस छोटे होते हैं, और टेम्परेचर का चेंजेस अगर छोटा होगा तो ऑब्वियसली एंगुलर वेलोसिटी भी बहुत छोटे अमाउंट से चेंज करेगा। तो एंगुलर वेलोसिटी सिंस हाफ हो रहा है, that is not a small change, that is a big change. And बड़े चेंजेस के लिए आप कभी भी एरर फॉर्मूला नहीं लगा सकते। छोटे चेंजेस के लिए अगर मान लो इसी इसी इस इक्वेशन से प्रोसीड करें अगर, ठीक है, इससे प्रोसीड करें फॉर स्मॉल चेंजेस, मतलब अगर चेंजेस छोटे होते लेंथ एंड ओमेगा में, तो आप एरर फॉर्मूला लगा सकते थे। एंड एरर फॉर्मूला लगाते तो क्या लिखते, two times of delta L by L plus delta omega by omega and that has to be zero. Error formula लगाया हमने, तो अब यहाँ पे डेल्टा ओमेगा बाई ओमेगा कितनी है, ये हाफ हो जा रही है, this is coming out to be half. तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप delta L, in fact minus half है ये, क्योंकि एंगुलर वेलोसिटी घटी है, तो डेल्टा एल बाई एल की वैल्यू अगर लिखोगे तो ये आ जाएगी one by four times of one by four आ जाएगी, एंड इसकी वैल्यू को आप अल्फा इंटू डेल्टा टी लिख सकते हैं। तो फिर डेल्टा टी की वैल्यू आ जाएगी वन बाई फोर अल्फा, जो कि बोर्ड ने ही अपलोड किया है, बट ये रिजल्ट वैलिड नहीं होगी, ये रिजल्ट वैलिड नहीं होगी, this is invalid, ये इनकरेक्ट है। क्यों इनकरेक्ट है? Since error formula is not applicable, error formula is not applicable for large changes, applicable for large changes, ठीक है। बट फिर वन बाई टू अल्फा कैसे आएगा? अब देखो ये तो अगर ऑप्शन में होता तो आप इसी को टिक कर लेते, मतलब delta T equal to one by zero point four alpha अगर होता तो टिक कर लेते। अब तीसरी चीज करके देखते हैं, ठीक है। दो तरीके से तो मैंने आपको दो अलग अलग आंसर दिखाए, तीसरी चीज करके देखते हैं, ठीक है। अब जैसे कि हमने यहां से ऑलरेडी प्रूव किया था, यहां से देखो L two equal to root two L one जहां से आया था उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। ये वाली इक्वेशन से, इससे फर्दर प्रोसीड करके एक बार दिखाता हूं आपको। देखो यहां से आपको दिख रही है एल टू का square is equal to two times of L one का square, two times of L one का स्क्वायर, और एल टू को हम लिख सकते थे L one into one plus alpha into delta T, फिर इसका पूरे का स्क्वायर हो जाता। तो अगर इसका स्क्वायर करते तो एल वन का स्क्वायर कट जाता और ये हो जाता two is equal to one plus alpha into delta T का पावर टू। अब यहाँ पे इसको बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन यूज कर लेते हैं, one plus x to the power n को approximately one plus n x लिख सकते हैं। वैसे भी उसने क्वेश्चन में भी दे रखा है अल्फा डेल्टा टी वन से बहुत छोटा है, तो इसकी वैल्यू को अप्रोक्सीमेट करके आप लिख सकते हैं one plus two alpha into delta T. तो यहां से अगर आप देखोगे, यहां से अगर देखोगे तो बेसिकली डेल्टा टी की वैल्यू आ रही है वन बाई टू अल्फा। तो बेस्ट ऑप्शन जो कि चार ऑप्शन में से अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन बी इसका बेस्ट ऑप्शन होना चाहिए था, best option one by two alpha होना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पे वो given condition alpha delta T one से बहुत छोटा होना वो भी यूज हो जा रहा है एंड इसमें कोई टेक्निकल मिस्टेक नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर बी होना चाहिए था। इस क्वेश्चन के लिए question number thirty seven, question number thirty seven के लिए हमने जो आंसर अब अच्छा ऑफिशियल पहले आपको आंसर की बता देता हूँ। ऑफिशियल की है इसका, official key is A B and D. इसका ऑप्शन डी जो है ये इनकरेक्ट है, ऑप्शन डी इनकरेक्ट है। ए एंड बी में कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया, इसलिए उसके बारे में बात नहीं करते। ए एंड बी का कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, इसको हम टिक कर लेते हैं, ठीक है। बट अब डी के बारे में सिर्फ बात कर लेते हैं। देखो उसने ऑलरेडी दे रखा है कि यहाँ पे stopping potential minus two electron volt का है। ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट नहीं होगा, ये वोल्ट होगा, ये मैंने पहले भी बताया था, ये मिसप्रिंटिंग है यहाँ पे, this is volt और मिसप्रिंटिंग है, it will be volt, ठीक है। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल अगर दो वोल्ट का है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जो फोटो इलेक्ट्रॉन्स फोटोसेंसिटिव कैथोड से निकले हैं उसको एनोड से पहुंचने से पहले रोकने के लिए, मतलब एनोड तक पहुंचने से पहले रोकने के लिए मुझे दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का रिवर्स बायस लगाना पड़ रहा है, राइट, डिसेलरेटिंग पोटेंशियल ज्यादा कह सकते हैं। इसका मतलब है कि जितनी काइनेटिक एनर्जी उसके पास थी उसको लूज करने के लिए मुझे दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी से उसकी पोटेंशियल एनर्जी को चेंज करना पड़ेगा। तो काइनेटिक एनर्जी भी ऑब्वियसली उसके पास कितनी थी, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की थी, तो दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का काइनेटिक एनर्जी था एंड उसको रोकने के लिए आपको दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट दो वोल्ट का स्टॉपिंग पोटेंशियल लगाना पड़ा, ताकि उस केस में वो उतनी दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जो काइनेटिक एनर्जी थी वो पूरी की पूरी लूज कर जाए एंड उसके बाद फिर उसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाए जस्ट एनोड पहुंचने से पहले। तो यहाँ पे यही इसका आंसर बेसिकली, अगर यहाँ पे टू मतलब टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट अगर आंसर होता मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के लिए तो उसको हम करेक्ट मानते, बट यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट नहीं है, one point nine five electron volt है, इसलिए ये इनकरेक्ट हो जाएगा। So this is not a correct answer, इसका ध्यान रखिएगा, this is not a correct answer. ठीक है, <clears throat> ये question number thirty nine, question number thirty nine के लिए official answer key है B C D, B C, ये तो कंट्रोवर्शियल नहीं है, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था। Official key is B, C and D. इसका डी ऑप्शन जो है वो इनकरेक्ट है, डी ऑप्शन इनकरेक्ट है। टाइम पीरियड हम इसमें एक्चुअली फाइंड आउट नहीं कर सकते क्योंकि ए की वैल्यू इसमें गिवन नहीं है, ए की वैल्यू is not given. अब ए की वैल्यू पे डिपेंडेंट टाइम पीरियड क्यों आ रही है वो भी डिस्कशन कर लेते हैं। फोर्स की वैल्यू जब हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो यार ये minus of d V by d x लिख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि we potential energy दे रखी है। तो इसको जब आप लिखोगे तो ये आ जाएगी minus of two a x and minus of four a, ये क्वांटिटी आ रही है। तो इसमें अगर मैं इससे फोर ए को कॉमन, सॉरी टू ए को कॉमन आउट कर लेते हैं, टू ए को कॉमन कर ले नेगेटिव के साथ, तो यहाँ पे आ जाएगी एक्स माइनस ऑफ टू आ जाएगी। तो इसमें क्लियरली दिख रहा है कि फोर्स की वैल्यू uh, मतलब जीरो कहाँ पे हो रही है, वो x equal to to पे हो रही है। सो ये मीन पोजीशन होगी, x equal to two is the location of mean position, x है इंस्टेंटेनियस पोजीशन, इंस्टेंटेनियस पोजीशन है, एंड x minus two जो टर्म है this is displacement from mean position, displacement from mean position. इसका क्या मतलब निकलता है? इसका मतलब ये निकलता है कि force proportional to displacement from mean position में प्रूव कर दिया। तो ये जो टू ए वाला टर्म है वो क्या है, वो इसका कांस्टेंट है। फोर्स इक्वल टू क्या लिखते हैं, minus of k into x, जहां पे x displacement from mean position लेते थे, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम मीन पोजीशन क्या है, x minus two है, तो वही चीज आपको लिखना पड़ेगा। तो इसका मतलब है यहाँ पे जो k equivalent है that is basically two a. अब a की वैल्यू अननोन है, a is unknown over here. अब a की वैल्यू अननोन है, मैं ये मान के चल रहा हूँ a positive है, ठीक है, क्योंकि a negative लोगे तब तो एस एच एम बाकी बी और सी भी कोई भी ऑप्शन मैच नहीं करेगा। तो a की वैल्यू मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि पॉजिटिव है, तो a की वैल्यू पॉजिटिव है बट a की वैल्यू दी हुई नहीं है। तो टाइम पीरियड जब आप लिखेंगे तो two pi root under m by k लिखेंगे, m by k which is two a.
अब ए की वैल्यू दी, मास दे दिया आपको, mass is zero point two K G, zero point zero two K G, तो इसकी वैल्यू को आप लिखते हैं तो two pi into zero point zero two substitute करते तो ये one by hundred times of A आ जाता। एंड इसकी वैल्यू जब आप लिखते तो ये pi by five and into root under one by A आता। अब यहाँ पे ए पे तो डिपेंडेंट है, this answer is dependent on A, so therefore answer is dependent on A, answer is dependent on A, ठीक है। बट यहाँ पे उसने क्या कर रखा है, टाइम पीरियड को पाई बाई फाइव दे दिया, मतलब ए को उसने वन ले लिया है, जो कि हम यहाँ पे अज्यूम नहीं कर सकते क्योंकि दिया हुआ नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी बिकम्स इनकरेक्ट, ये गलत आंसर है, ठीक है, this will not be true. Next question number forty, question number forty में भी काफी लोगों को ऐसा लगता था कि ऑप्शन सी करेक्ट होगा, बट ऑप्शन सी यहाँ पे uh, कहाँ गया, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है ना ये, uh, नहीं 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 question question option number D के लिए ऑफिशियल की इसका है, official key is A C and D. मैंने ए और सी मार्क किया था, डी नहीं होगा इसका, डी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा उसके बारे में एक बार मैंने डिस्कशन ऑलरेडी किया था, फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। Time spent in B is independent of velocity v, मतलब रीजन बी में कितना टाइम वो स्पेंड कर रहा है वो इंडिपेंडेंट ऑफ वेलोसिटी होगा। अब ये सही होता अगर वो रीजन सी में एंटर नहीं करता, this would be true, this would be true, मतलब ये इस ये करेक्ट होता if particle did not particle did not enter region C, but whether it enters it enters or does not enter region C is dependent upon dependent upon the velocity. तो अगर मान लेते हैं कि आपने बहुत ज्यादा बड़ी वेलोसिटी से दे रखी है, ठीक है, तो ये जैसे रीजन को डिवाइड कर देते हैं यहाँ पे, ये मान लेते हैं रीजन ए है, ये बी है और ये सी है। अब हमने क्या किया यहाँ पे, अगर मैं सपोजली यहाँ पे वेलोसिटी कम दे रहा हूँ, ठीक है, दो केसेस डिस्कस कर लेता हूँ कि कब ये इंडिपेंडेंट होगा कब डिपेंडेंट होगा। तो मान लेते हैं कि हमने क्या किया, यहाँ पे वेलोसिटी काफी कम दे रखी है ताकि ये रीजन सी में पहुंच ही नहीं पा रहा है। अब रीजन सी में अगर नहीं पहुंच पा रहा है तो इसका पाथ जो होगा वो कैसा होगा, एक सेमी सर्कुलर पाथ में ये एंटर करके यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ऐसा ये सेमी सर्कुलर पाथ में एंटर करके बाहर निकल गया। अब अगर इसको बड़ी वेलोसिटी भी दोगे आप, बट ऐसा वेलोसिटी दिया आपने कि रीजन सी में एंटर नहीं कर रहा है, तो बड़ा सा रेडियस का सर्कल लेगा एंड फिर ये इस मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकलेगा। बट इसका एग्जिट टाइम जो होगा, एग्जिट टाइम जो होगा वो टाइम आपकी टाइम ऑफ एग्जिट अगर निकाले, डेल्टा टी अगर निकाले, तो वो एग्जैक्टली आपकी हाफ ऑफ टाइम पीरियड आएगी, which is pi m by q b हो जाएगी। बट ये तभी होगा जब ये रीजन सी में एंटर नहीं कर रहा है। बट अगर मैं वेलोसिटी बढ़ाता जाऊं तो एक पॉइंट ऑफ टाइम आएगा जब ये रीजन सी में एंटर भी कर जाएगा। अब अगर ये रीजन सी में एंटर कर जाता है, if it enters region C, तो इस केस में इसका टाइम स्पेंड जो है वो डेफिनेटली आपकी वेलोसिटी पे डिपेंडेंट आएगी। देखो आप चेक करो, अब यहाँ पे ये वाली एंगल थीटा है, ये रेडियस है, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींचे तो ये परपेंडिकुलर ड्रॉप किया ऐसे, तो ये हो गई आर साइन थीटा, एंड ये वाली विड्थ आपको दी हुई है, this width is given to you, कहाँ गया, this width is L. तो आर साइन थीटा की वैल्यू को आप लिख सकते थे एल आएगा, and therefore theta is sine inverse L by R, right. And R याद रखो यहाँ पे R is M V by Q B, मतलब वेलोसिटी डिपेंडेंट। सो टाइम जो उसको लगेगा बाहर निकलने के लिए वो क्या करेंगे आप, थीटा डिवाइड बाय ओमेगा करेंगे। So omega is independent of you know velocity, क्योंकि omega is Q B by m, but theta is dependent on radius, theta is dependent on radius and radius is dependent on velocity. तो टाइम भी तो डिपेंडेंट ऑन वेलोसिटी हो गया। So this is dependent on velocity, dependent on velocity, got it. तो time spent in B is independent of velocity, ये गलत ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने पहला छह क्वेश्चन डिस्कस किया जिसमें डेफिनेटली उनको अपना आंसर की को रिवर्ट करना पड़ेगा, डेफिनेटली। अब दो ऐसे क्वेश्चन को मैं डिस्कस करता हूँ जो टेक्निकली गड़बड़ थे एंड uh, मतलब ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि हाँ वो उसको देंगे या नहीं देंगे, बट टेक्निकल मिस्टेक्स तो थे, बट उसमें से अगर थोड़ा सा वाइजली करते तो एक ऑप्शन पे आप पहुंच सकते थे, थोड़ा सा वाइजली। बट मैं ये नहीं बोलूंगा कि हाँ वो आंसर uh, मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, बट डेफिनेटली वाइजली मैं बोलूंगा कि उसको कर सकते थे। ये बहुत ही आ, मतलब ट्रिकी टाइप का क्वेश्चन था। जैसे उसमें कह रखा है फ्रॉम डायमेंशनल एनालिसिस आपको रिडबर्ग्स कांस्टेंट की वैल्यू को एक्सप्रेस करना है in terms of electric charge, mass and Planck's constant. And उसने एक चीज और दे रखी है कि one by four pi epsilon naught को आपको वन यूनिट कंसिडर करना है। You are supposed to consider one by four pi epsilon naught as one unit. This was the trickiest part over here. ये क्यों ट्रिकीएस्ट पार्ट है देखो, क्योंकि एप्सिलॉन not जो है वो उसका वो एक डायमेंशनलेस कांस्टेंट नहीं है, that is a dimensional constant. इसका मतलब एप्सिलॉन not की डायमेंशन है, बट उसको उन्होंने बोला है कि उसको वन यूनिट की तरह आपको ट्रीट करना है। You are supposed to treat that as a one unit. इसका मतलब क्या है कि आपको एप्सिलॉन not का भी डायमेंशन कंसिडर नहीं करना है, you are not supposed to consider that as having some dimension. तो अब अगर उसकी डायमेंशन आप कंसिडर नहीं करते हो तो अब आप किस ऑप्शन पे पहुंचोगे, अब एक बार उसके बारे में बात करते हैं। Let us सी कि आप उसके उसमें आप किसके बारे में किस ऑप्शन पे पहुंच रहे हो। तो अभी हम क्या करें कि बोर्स थ्योरी को यूज करते हैं, बोर्स पॉस्टुलेट को यूज करें। तो बोर्स पॉस्टुलेट को अगर यूज करेंगे तो के के मतलब one by four pi epsilon naught ही आ जाएगा, ऐसे लिख लेते हैं one by four pi epsilon naught, मतलब K Q one Q two by R square is equal to m v square by r, first postulate. तो Z E into E and divided by r square and that is equal to m v square by r आ जाना है, ठीक है। यहाँ से एक आर तो कैंसिल आउट हो जाएगा and one by four pi epsilon naught की वैल्यू को आपको सिंपली वन डाल देना। देखो यहीं पे ट्रिकिया पार्ट हो गया है क्योंकि एप्सिलॉन not का डायमेंशन हम यूज नहीं करेंगे यहाँ पे। तो इससे अब आपको क्या मिल रही है, m v square into r, मतलब इसको ऐसे लिख सकते हैं m v r into v and that is equal to Z E square आ रही है, ठीक है। और एम we are को बोर्स पोस्टुलेट से लिख सकते हैं N h by two pi into v that is equal to Z E square आ रही है। तो यहां से आपको वेलोसिटी की वैल्यू मिल जा रही है, that is coming out to be two pi into Z divided by N h into E square आ रही है, ठीक है। तो वेलोसिटी की वैल्यू हमको मिल चुकी है। तो अगर काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे, काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे तो उसको आप कैसे लिखेंगे, हम half m into v square लिखेंगे। तो हाफ एम we square लिखा मतलब half m into v square कर लो, तो आ जाएगा four pi square into Z square into e to the power four by n square into h square. इसका मतलब है काइनेटिक एनर्जी, देखो जो टोटल एनर्जी होती है, जो टोटल एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉन की, जिसको हम ई से नॉर्मली इंडिकेट करते हैं, तो टोटल एनर्जी जस्ट क्या होती है, नेगेटिव ऑफ काइनेटिक एनर्जी होती है, राइट। तो total energy just negative of kinetic energy है। इसका मतलब टोटल एनर्जी की वैल्यू भी अगर प्रोपोर्शनलिटी में देखें, प्रोपोर्शनलिटी में देखें तो प्रोपोर्शनलिटी में क्या आएगा आपके पास, प्रोपोर्शनलिटी में आने वाला है mass e to the power four and divided by h square आने वाला है, ठीक है। अब जो टोटल एनर्जी है इलेक्ट्रॉन की ऑर्बिट में, तो जब आप सोचो कि यहाँ से दो ऑर्बिट के बीच में जब एक इलेक्ट्रॉन जंप करता है, हायर ऑर्बिट से अगर लोअर ऑर्बिट में जंप करता है वो, तो इससे एक फोटोन बाहर निकलता है। This is a photon which comes out, and ये फोटोन की जो एनर्जी होती है exactly equal to the difference of energy in the two orbits होती है। तो एनर्जी ऑफ फोटोन जब आप लिखोगे, एनर्जी ऑफ फोटोन, तो इसको आप लिखोगे this will be difference of energy of the two orbits. And energy of photon को आप कैसे लिखते हो, एच सी बाई लैम्डा। तो एच सी बाई लैम्डा की वैल्यू भी प्रोपोर्शनलिटी में क्या आएगी, m e to the power four by h square आएगी, राइट। इसका मतलब वन बाई लैम्डा की वैल्यू किसके प्रोपोर्शनल आ रही है, is coming out be proportional to one by sorry m into e to the power four by h square and into one by h c आ रही है, एच सी, ठीक है। अब रिडबर्ग्स कांस्टेंट का फॉर्मूला, रिडबर्ग्स फॉर्मूला अगर आपको याद हो तो one by lambda is r into z square into one by n one square minus of one by n two square. Dimensionless, z dimensionless है, एन वन इंटू भी डायमेंशनलेस है, तो उनसे कोई मतलब ही नहीं है। इसका मतलब आर को हम सीधे से अगर डायमेंशन में कंपेयर करें तो यही है, राइट, क्योंकि बाकी सारे तो डायमेंशनलेस क्वांटिटीज इन्वॉल्व है। इसका मतलब जो इसका मतलब जो हमारे लिए आर का जो वैल्यू होना चाहिए था, आर का जो वैल्यू होना चाहिए था डायमेंशन में, that should have been m e to the power four, मतलब डायमेंशनली बात कर रहे हैं, ठीक है, m e to the power four by h square into one by h c होना चाहिए था, ठीक है। बट अगर ऑप्शन में देखोगे आप तो यहाँ पे ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है, बट एक ऑप्शन है जो इससे मिल जाएगा अगर आप एच सी से डिवाइड नहीं करोगे तो। एच सी से अगर आपने डिवाइड नहीं किया तो देखो ऑप्शन बी मैच कर जा रहा है, ऑप्शन बी मैच कर जा रहा है, और यही इसका ऑफिशियल की भी था, ऑफिशियल की भी इसका बी ऑप्शन ही था, जो कि मैंने पहले भी पेपर सॉल्व करते वक्त ये चीज बताई थी। बट ये आप चैलेंज कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं कि ये गलत है, क्योंकि एक भी आंसर इसमें मैच नहीं करेगा अगर हम सही तरीके से करते हैं तो। अगर सही तरीके से करते हैं तो एक भी आंसर इसका मैच नहीं करेगा, ठीक है। अब इस पे आते हैं, अगेन ये कंट्रोवर्शियल पार्ट है। उसने कह रखा for two types of magnetic material A and B, variation of one by susceptibility versus temperature is shown. तो इसमें देखो एक चीज है कि जैसे ही दिखा दिया कि वन इनवर्स ऑफ ससेप्टिबिलिटी एक कांस्टेंट क्वांटिटी है, तो इसका मतलब है ससेप्टिबिलिटी कांस्टेंट है। तो ससेप्टिबिलिटी कांस्टेंट होने का मतलब है, कांस्टेंट मतलब this is constant, and इसका मतलब है independent of temperature, independent of temperature. और टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट सिर्फ एक सब्सटेंस है जिसका ससेप्टिबिलिटी होता है, और वो कौन है? डायमैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक। बट डायामैग्नेटिक के लिए जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो नेगेटिव होती है, जबकि इन्होंने पॉजिटिव मार्क कर रखा है। तो ये एक कंट्रोवर्सी वाली पार्ट हो गई है, this is a controversy. Diamagnetic substances, diamagnetic substances have a negative small constant value, small constant value of susceptibility, which is independent of temperature, independent of temperature. But here it's given a positive constant, positive constant, which is technically incorrect, technically incorrect. ठीक है, तो इसलिए वो आपका रूल आउट हो जाता है, ठीक है। बट ठीक है, फिर भी अगर मान लेते हैं कि चलो ठीक है डायमैग्नेटिक हो गया, तो डायमैग्नेटिक में option B and option C आपके दो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, इन दोनों में से कोई एक हो सकता था। अब <clears throat> diamagnetic choose करना है, सॉरी ए के लिए पैरामैग्नेटिक चूज करना है या फेरोमैग्नेटिक चूज करना है, ये कैसे डिसाइड करें? अब अगर ये मान लेते हैं, अगर अगर ये फेरोमैग्नेटिक होता तो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस के लिए जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस के लिए जो ससेप्टिबिलिटी की वेरिएशन होती है वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं।
तो इसकी वेरिएशन इनिशियली एक क्यूरीज टेम्परेचर तक, क्यूरीज टेम्परेचर तक, ये T C is Curie's temperature, Curie's temperature तक आप टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो ससेप्टिबिलिटी घटेगा, बट इसका जो डिक्रीमेंट है, इसका जो आ, मतलब मैथमेटिकली अगर मैं बोलूँ कोई कर्व, तो वेल डिफाइंड कोई कर्व नहीं है। मतलब जैसे शेप में तो दिख रहा होगा कि इन्वर्टेड पैराबोला मैंने ड्रॉ कर रखा, बट ऐसा नहीं है, पैराबोलिक वेरिएशन नहीं है। तो इसके लिए कोई भी you know well defined curve आपको नहीं पता चलता है, this is not a well defined curve. But हाँ, अगर आप क्यूरीज टेम्परेचर के बियॉन्ड चले जाते हो तो ये वेरिएशन जो है वो आपकी पैरामैग्नेटिक में कन्वर्ट हो जाती है, जिसको आप रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहते हैं। तो इस रीजन में इस रीजन में इस रीजन में पैरामैग्नेटिक नेचर दिखती है, पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। एंड पैरामैग्नेटिक मतलब क्या होती है? Susceptibility inversely proportional to temperature. तो susceptibility inversely proportional to temperature सिर्फ और सिर्फ क्यूरीज टेम्परेचर के बियॉन्ड है, क्यूरीज टेम्परेचर के पहले नहीं है। समझ आ रही है आपको? मतलब जीरो केल्विन पे आप ऐसा वेरिएशन नहीं बात कर सकते। और अगर वन बाई ससेप्टिबिलिटी करते हो आप, वन बाई ससेप्टिबिलिटी करते हो तो प्रोपोर्शनल टू क्या देगा, टी आ जाएगा। इसका मतलब एक straight line passing through origin होनी चाहिए थी, straight line passing through origin, but ये भी क्यूरीज टेम्परेचर के बाद, मतलब क्यूरीज टेम्परेचर के बाद अगर आप ड्रॉ करते तब straight line passing through origin कर सकते थे। समझ आ रही है आपको? तो यहाँ पे कहीं क्यूरीज टेम्परेचर सोच लो, ये टेम्परेचर है, सॉरी टेम्परेचर, एंड ये आपकी वन बाई ससेप्टिबिलिटी आप ड्रॉ कर रहे हो, तो ये यहाँ पे ओरिजिन से पास करता हुआ अपेयर करना चाहिए, ऐसा होना चाहिए था ग्राफ कुछ ऐसा, बट क्यूरीज टेम्परेचर के बाद, उसके पहले नहीं। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ग्राफ को उसने कैसे दिखा रखा है, थ्रू आउट जीरो केल्विन के बाद ही पूरा लीनियर दिखा रखा है। इसका मतलब क्या है, लीनियर सिर्फ और सिर्फ तभी आ सकता है जब पूरे पूरे रीजन में क्या हो, पैरामैग्नेटिक नेचर अवेलेबल हो। और पैरामैग्नेटिक इसीलिए इसका ऑप्शन मैंने मार्क किया था, मतलब मैंने जो मार्क किया था इसी बेसिस पे ही ऑप्शन डी मार्क किया था, एंड ऑफिशियल की भी इसका डी ही है, official key is also D, ठीक है। बट अगेन मैं कह रहा हूँ कि ये एक चैलेंज करने लायक क्वेश्चन है, आप चैलेंज कर सकते हैं, एंड let's see कि आपके आंसर कीज वो रिवर्ट करते हैं या नहीं करते। आप जस्ट मुझे बताइए कि हाँ आपके आपको क्या लगता है इन आंसर कीज को देख के कि आप आपके आपके ये सारे गलत हुए या नहीं हुए, मुझे फीडबैक में जरूर बताइएगा, ठीक है। Wishing you all the best, hopefully कि आंसर कीज रिवर्ट हो जाए।